Hello students, I am Hemchand again with you and this is class 8th subject science chapter 7 conservation of plants and animals. हमने प्रीवियस क्लास में स्टडी किया था कंजर्वेशन ऑफ प्लांट्स के बारे में, एनिमल्स के बारे में। इसमें हमने इसके कॉजेज़ पढ़े थे और फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ के बारे में पढ़ा था, बायोस्फीयर रिजर्व पढ़ा था एंड फ्लोरा एंड फौना के बारे में भी हमने स्टडी किया था लास्ट क्लास में। फ्लोरा क्या होता है, फौना क्या होता है, कि हमने आपको बताया था कि जो फ्लोरा एंड फौना के बारे में हमने पढ़ा था, जैसे पेड़ पौधे और जो जीव जंतु हैं इनके बारे में हमने स्टडी किया। एंड आज हम पढ़ेंगे नेशनल पार्क, जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा नेशनल पार्क, राष्ट्रीय पार्क, राष्ट्रीय उद्यान बोलेंगे हम इसे। Start. On the road side there was another board on which was written Satpura national park. क्या हुआ कि सड़क के किनारे एक और बोर्ड लगा था जिस पर लिखा था सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। तो children are now eager to go there. Madhavji tells them that these reserves are large and diverse enough to protect whole sets of ecosystems. तो बच्चे वहाँ जाने के लिए उत्सुक थे। माधव जी ने उन्हें बताया कि यह विशाल आरक्षित क्षेत्र है और यहाँ पर्यावरण की संपूर्ण संगठनों का संरक्षण करने में पर्याप्त है। इसे हम बोलेंगे नेशनल पार्क। इसके बाद देखते हैं Satpura national park is the first reserve forest of India. जो सतपुड़ा नेशनल पार्क है ये राष्ट्रीय उद्यान भारत का प्रथम आरक्षित वन है। The finest Indian teak teak is found in this forest. There are more than 100 national parks in India. तो क्या हुआ कि सर्वोत्तम किस्म के टीके इस वन में मिलते हैं और यह मतलब इंडिया का 100 नेशनल पार्क से ज़्यादा की नेशनल पार्क में आते हैं। यहाँ पे जो नेशनल पार्क हैं वो 100 नेशनल पार्क से भी ज़्यादा हैं। इसके बाद आगे हम देखते हैं It is a pity that even protected forest are not safe because people living in the neighbourhood and encroach upon them and destroy them. अब क्या हुआ, यह अफसोस की बात है कि संरक्षित वन भी जीवों के लिए सुरक्षित नहीं रहे, क्योंकि इनके आसपास के क्षेत्रों में रहने वाले लोग उनका अतिक्रमण करके उन्हें नष्ट कर देते हैं। Children are reminded of their visit to the zoo. They recall that zoos are also places where animals receive protections. अब क्या हुआ, बच्चों को प्राणी जो उद्यान जैसे हम चिड़ियाघर बोलते हैं, भ्रमण की यादें ताज़ा करने में को कहा जाता है। उन्हें स्मरण है कि प्राणी उद्यान भी वो क्षेत्र है जहां हम प्राणियों का संरक्षण करते हैं। ये था नेशनल पार्क। नेशनल पार्क होता क्या है आपकी समझ में आ चुका होगा। इसके बाद हम एक्टिविटी देखते हैं seven point seven. Visit a nearby zoo. आप निकट के चिड़ियाघर का भ्रमण कीजिए। Observe the conditions provided to the animals. वहाँ के प्राणियों को किन परिस्थितियों में रखा गया है वो आप देख सकते हैं। Were they suitable for the animals? Can animals live in artificial setting instead of their natural habitat? In your opinion, will be animals be comfortable in a zoo or in their natural habitat? अब क्या है वहाँ पे कि इसका आपने ऑब्जर्वेशन करना है, क्या वे जंतुओं के जीवन के लिए उपयुक्त है, क्या जंतु प्राकृतिक आवास में रह सकते हैं, आपके विचार में जंतु चिड़ियाघर में अधिक आराम से हैं अथवा प्राकृतिक आवास में, ये आप सोच के बताएंगे कि जो एनिमल्स हैं वे चिड़ियाघर में अधिक आराम से हैं या प्राकृतिक नेचुरली जो आवास है उसमें ज़्यादा कंफर्टेबल समझते हैं, वो आप बताएंगे। ये था नेशनल पार्क। इसके आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के नेशनल पार्क में जो एनिमल्स हैं। ये देख सकते हैं आप, जैसे टाइगर, ये सभी एनिमल्स जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं, विल्ड बफेलो, ये सभी वहाँ पे पार्क में हैं। इसके बाद हम देखेंगे रेड डेटा बुक। जो रेड डेटा की जो बुक है इसके बारे में हम देखेंगे। नेक्स्ट जो स्टडी है, Professor Ahmed explains about red data book to the children. जो प्रोफेसर तो उन्होंने बच्चों को रेड डेटा पुस्तक के विषय में समझाया। He tells them that red data book is the source book which keeps a record of all the endangered animals and plants. Red Data Book is maintained internationally by an organization. Organization. Indian also maintains Red Data Book for plants and animals found in India. तो वह उनको बताते हैं कि जो रेड डेटा बुक्स है उसमें सभी संकटवान जो स्पीसीज़ का रिकॉर्ड रखा जाता है, पौधों, जंतुओं और अन्य स्पीसीज़ के लिए अलग अलग रेड डेटा पुस्तकें हैं। जो रेड डेटा पुस्तकों के विषय में अधिक जानकारी आप देख सकते हैं। इसके बाद हम देखेंगे माइग्रेशन, जिसे हम प्रवास बोलते हैं। माइग्रेशन के बारे में हम पढ़ेंगे। अब माइग्रेशन होता क्या है, इसमें माधव जी की निर्देशन में भ्रमण पार्टी गहरे वन में प्रवेश करती है। वह तवा संरक्षित क्षेत्र में कुछ समय आराम करते हैं। पहली ने नदी के समीप कुछ पक्षी देखे। माधव जी बताते हैं कि यह प्रवासी पक्षी है। ये पक्षी संसार के अन्य भागों से उड़कर यहाँ आए हैं। जलवायु में परिवर्तन के कारण प्रवासी पक्षी प्रत्येक वर्ष सुंदर सुदूर क्षेत्रों से एक निश्चित समय पर उड़कर आते हैं। यहाँ अंडे देने के लिए आते हैं क्योंकि उनके जो मूल आवास में बहुत अधिक शीत के कारण वह स्थान उस समय जीवन यापन हेतु अनुकूल नहीं होता। ऐसे पक्षी जो उड़कर सुदूर क्षेत्रों तक लंबी यात्रा करते हैं, प्रवासी, उसे ही हम क्या बोलते हैं, प्रवासी पक्षी बोलते हैं। ये था माइग्रेशन। इसके बाद है रिसाइकलिंग ऑफ पेपर, जो कागज़ का पुनः चक्रण है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। अभी क्या होता है, Professor Ahmed draws attention of the children to another cause of deforestation. Professor Ahmed बच्चों का ध्यान वनोन्मूलन के एक और कारण की ओर आकर्षित करते हैं। वह उन्हें बताते हैं कि एक टन कागज़ प्राप्त करने के लिए पूर्ण रूपेण विकसित सत्रह वृक्षों को काटा जाता है। He tells them that it takes 17 full grown trees to make one ton of paper. एक टन कागज़ प्राप्त करने के लिए पूर्ण रूप से कितने वृक्ष काटे जाते हैं? सेवनटीन वृक्ष को काटा जाता है। अतः हमें कागज़ की बचत करनी चाहिए। प्रोफेसर अहमद यह भी बताते हैं कि उपयोग के लिए कागज़ का पाँच से सात बार तक पुनः चक्रण किया जा सकता है। यदि कोई छात्र दिन में मात्र एक कागज़ की बचत करता है तो वह हम एक वर्ष में अनेक वृक्ष बचा सकते हैं। यदि कोई छात्र दिन में एक कागज़ की बचत करता है तो हम एक वर्ष में अनेक वृक्ष बचा सकते हैं। ये प्रोफेसर अहमद ने बताया चिल्ड्रंस को।
तो हमें कागज़ की बचत करनी चाहिए, इसका पुनः उपयोग एवं पुनः चक्रण करना चाहिए। इसके द्वारा हम न केवल वृक्षों को बचाएँगे, वरन कागज़ उत्पादन के उपयोग में आने वाले जल एवं ऊर्जा की बचत भी कर सकते हैं। इसी के साथ साथ कागज़ उत्पादन के उपयोग में आने वाली हानिकारक रसायनों में भी कमी आएगी। ये है रिसाइकलिंग ऑफ़ पेपर, जो पेपर का पुनर्चक्रण होता है, ये बताया था मोहम्मद प्रोफेसर अहमद ने। इसके बाद हमारा लास्ट टॉपिक है रिफॉरेस्टेशन, जिसे हम बोलते हैं पुनर्रोपण हो जाए तो। अभी क्या होता है, Professor Ahmed suggest that the answer the deforestation is reforestation. Reforestation is restoring of the destroyed forest by planting new trees. Professor Ahmed का सुझाव है कि <clears throat> वनोन्मूलन का उत्तर जो पुनरारोपण में काटे गए वृक्षों की कमी पूरी करने के उद्देश्य से नए वृक्षों का रोपण करना है। The plants the planted trees should generally be of the same species which were found in their forest. We should plant at least as many trees as we cut of reforestation can take place naturally also. If the deforested area is left undisturbed, it reestablishes itself in natural reforestation. There is no role of human beings. फिर वहाँ पे रोपण वाले वृक्ष सामान्यतः उसी स्पीसीज के होते हैं जो उस वन में पाए जाते हैं। हमें कम से कम उतने वृक्ष तो लगाने ही चाहिए जितने हम काटते हैं। प्राकृतिक रूप से वन का जो वनोपण होता है, यदि उसमें रोपण क्षेत्र को अबाधित छोड़ दिया जाए तो वह स्वतः पुनर्स्थापित हो जाता है। प्राकृतिक जो पुनरारोपण में मानव गतिविधियों का कोई स्थान नहीं है। हम अपने वनों को अब तक बहुत अधिक नष्ट कर चुके हैं। यदि हमें अगली पीढ़ी के लिए हरी संपदा बनाए रखना है तो अधिक वृक्षारोपण ही एकमात्र विकल्प है। समझ रहे होंगे आप बात को। प्रोफेसर अहमद ने उन्हें बताया कि भारत वन संरक्षण अधिनियम है। इस अधिनियम का उद्देश्य प्राकृतिक वनों का परिरक्षण और संरक्षण करना है। साथ ही साथ ऐसे उपाय भी करना जिसमें वन और उसके समीप रहने वाले लोगों की आधारभूत आवश्यकताओं की पूर्ति हो सके। कुछ समय विश्वास करने के पश्चात माधव जी ने बच्चों को वापस जो वापस चलने को कहा, क्योंकि सूर्यास्त के पश्चात वन में रुकना ठीक नहीं है।
वापस आने के बाद प्रोफेसर अहमद एवं बच्चों ने इस उल्लासपूर्ण अनुभव के लिए माधो जी का आभार व्यक्त किया। तो ये स्टूडेंट्स, ये था हमारा प्लांट्स के बारे में, एनिमल्स के बारे में चैप्टर, जिसमें इनका कंजर्वेशन के बारे में हमने पढ़ा। इसके कीवर्ड्स हमने सारी स्टडी कर ली। नेक्स्ट क्लास में हम स्टडी करेंगे इससे रिलेटेड क्वेश्चंस एंड आंसर।